दक्षिन अफ्रीका में मिले कोरोना के नए ओमिक्रोन वेरियंट ने एक बार फिर दुनिया भर की चिंता बढ़ा दी है वेक्सिनेशन पर जोर दिया जा रहा है विश्यो स्वास्ति संगठन पहले ही चेता चुका है कि जब तक दुनिया की जाधतर आबादी वेक्सिनेट नहीं होगी तब तक संक्रमन का खत्रा बना रहेगा भारत समेट दुनिया के कई देशों में अभी वेक्सिन की पहली और दूसरी डोस का इंतिजार किया जा रहा है तो इसराइल अपने लोगों को चौथी डोस देने जा रहा है इसराइल दुनिया का पहला देश था जिसने अपने नागरिकों को सबसे पहले कोरोना के खिलाफ वैक्सिन की बूस्टर डोज दी थी और अब वैक्सिन की चौथी डोज की तैयारी भी हो रही है इसी के साथ इसराइल दुनिया का पहला देश बन जाएगा जहां चौथी डोज लगाई जाएगी इसराइल के प्रधान मंत्री नफ्ताली बेनिट ने चौथी डोज लगाने का ऐलान किया है उन्होंने मंगलवार को इस बारे में जानकारी देते हुए बताया कि चौथी डोज अभी साथ साल से उपर के बुजूर्गों और गंभीर बिमारियों से जूज रहे लोगों को लगाई जाएगी इसराइल में भी ओमिक्रॉन का कहर देखने को मिल रहा है जहां नए वेरियंट से पहली मौत भी हो गई है इसराइल की स्वास्ते अधिकारियों के मुताबिक दक्षिनी शहर बिर्शेबा में स्थित सोरोका अस्पताल बे एक साथ साल के बुजूर्ग की मौत हो गई जो ओमिक्रॉन से संक्रमित होने के बाद दो हफ़ते पहले भरती हुए थे बताया जा रहा है कि बुजूर्ग पहले से ही कई तरह की बिमारियों से जूज रहे थे इसराइल उन देशों में से है जिसने ओमिक्रॉन की चेतावनी के बाद सबसे पहले हवाई यात्राओं पर प्रतिबंद लगाया था हाला कि उसके बाद धी यहां ओमिक्रोन का संक्रमन्ट तेजी से फैल रहा है परधान मंची नफ्ताली बेनेट ने कुछ दिन पहले राष्ट को संबोधित करते हुए कहा था कि देश में कोरोना की पांचवी लहर की शुरुआत हो गई है पीएम नफ्ताली बेनेट ने कहा था कि उमिक्रोन वेरियंट बेहत संक्रामक है और दो-तिन दिन में ही इसके मामले दो गुने हो जा रहे हैं पांचवी लहर शुरु होने की चेतावनी देते हुए उन्होंने माता पिता से बच्चों को भी वैक्सीन लगवाने की अपील की थी इस्राइल ने पिछले महीने 5 से 12 साल के बच्चों का भी वैक्सिनेशन शुरू कर दिया है लेकिन अब भी लोग बच्चों को वैक्सिन लगवाने से डर रहे हैं पिएम ने कहा था कि बच्चों की वैक्सिन सेफ है और अब ये माता पिता की जिम्मेदारी है कि वो उन्हें वैक्सिन लगवाएं उन्होंने कहा था कि जो माता पिता वैक्सिन की तीन डोज ले चुके हैं उन्हें अब बच्चों को सुरक्षित रखने की जरूरत है तरान्विला की अबादी वैक्सिनेट हो चुकी है फिर भी वहाँ संक्रमंट नहीं थम रहा इस्राइल में कोरोना से अब तक 8200 लोगों की मौत हो चुकी है फिर भी वहाँ संक्रमंट थमने का नाम नहीं ले रहा है न्यूस डेस्क डेली इंडिया न्यूस